जर्मनी के म्यूनिख शहर से 70 किलोमीटर दूर खेत में बने एक घर के अंदर जर्मनी के इतिहास की सबसे अजीबोगरीब घटना घटी। 21 मार्च 1922 को वहां रहने वाले एक परिवार के 6 लोगों को कुल्हाड़ी से काट दिया गया। मरने वालों में एंड्रियस गर्बर, उसकी वाइफ, उनकी एक विधवा बेटी और उनके 2 बच्चे और उनकी मेड थी। लेकिन इस घटना में चौंकाने वाली बात तो ये थी कि इस घटना के बस कुछ ही दिन पहले एंड्रियस ने अपने पड़ोसियों से बर्फ पर कुछ अजीब पैरों के निशान देखे जाने की बात कही थी और घटना के 6 महीने पहले इस फैमिली में काम करने वाली मेड ने भी इस घर के आसपास कुछ अजीब और डरावना महसूस किया और इस जगह को भूतिया बताया। इस घटना को लेकर पुलिस ने भी हर तरह से खोजबीन की, लेकिन पुलिस भी इसका पता नहीं लगा सकी कि आखिर एक ही परिवार के 6 लोगों को किसने इतनी बेरहमी से कुल्हाड़ी से काट दिया। ये केस आज भी अनसुलझा है। आज के इस वीडियो में आप इतिहास के कुछ ऐसे ही अनसुलझे रहस्यों के बारे में जानोगे, इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नंबर 1, 20 अगस्त 2007 को सेली सागर के समुद्र तट पर कई कटे हुए इंसानों के पैर पाए गए। जिन लोगों ने इन कटे हुए पैर को देखा वो सभी देखकर हैरान रह गए, जिन्हें देखकर कुछ लोगों का कहना था कि किसी बोट पर कोई हादसा हुआ होगा या फिर समुद्र में कोई एरोप्लेन क्रैश हुआ होगा। और कुछ लोगों का मानना था कि यह कॉड्रा आइसलैंड के प्लेन के क्रैश में मारे गए लोगों के पैर हो सकते हैं। लेकिन इस घटना में सबसे रहस्यमय बात ये थी कि इन कटे हुए पैरों पर एक भी खरोंच या चोट लगने के निशान नहीं थे, जिसके कारण इसे मर्डर के बाद काटे गए पैर बताना भी सही नहीं था। इस घटना के बाद कई विशेषज्ञों ने इन कटे हुए पैरों के पीछे के रहस्य को सुलझाने की कोशिश की, लेकिन कोई नहीं जान पाया कि आखिर समुद्र तट पर 5 लोगों के कटे हुए पैर कहां से आए। नंबर 2, आज से करीब हजारों साल पहले मिस्र में कुछ ऐसी अजीबोगरीब सजाएं दी जाती थी जिन्हें सिर्फ सुनकर ही इंसानों की रूह कांपने लगती थी। उन्हीं में से एक ऐसी सज़ा दी जाती थी जिसमें जीवित इंसान के शरीर पर एक खास प्रकार का लेप लगाकर उसे कपड़े में लपेटकर ताबूत में बंद कर दिया जाता था, जिसके बाद उस ताबूत को हजारों सालों के लिए दफन कर दिया जाता था, जिसे मम्मी का नाम दिया गया। कुछ इसी तरह दफनाई गई एक 2000 साल पुरानी मम्मी को खोजा गया, और इस मम्मी का शरीर अब तक का सबसे सुरक्षित शरीर है, जिसे खास तरह के रहस्यमय लिक्विड को लगाकर दफनाया गया था। इसमें सबसे रहस्यमय बात यह है कि इस मम्मी पर ना जाने कितने रिसर्च हो चुकी है, लेकिन आज भी वैज्ञानिक उस रहस्यमय लिक्विड के बारे में नहीं जान सके जिसने 2000 साल पुराने शरीर को आज भी सुरक्षित रखा है। इस मम्मी की त्वचा आज तक नरम है। ऐसा माना जाता है कि ये मम्मी हैंग डायनेस्टी की लेडी डाया की है, पर आज तक वैज्ञानिक इस मम्मी पर लगे रहस्यमय लिक्विड के बारे में नहीं जान पाए और एक रहस्य बना हुआ है। नंबर 3, ये रहस्यमय घटना भारत की सबसे रहस्यमय घटनाओं में से एक है। पश्चिम बंगाल में ऐसे कई दलदलीय इलाके हैं जहां पर रहस्यमय रोशनी दिखने की खबरें सामने आती रहती है। कुछ ऐसी रहस्यमय रोशनी जिन्हें कई लोगों के द्वारा देखा गया। इस रोशनी के बारे में यहाँ के स्थानीय लोगों का मानना है कि रहस्यमय रोशनी उन मृत मछुआरों की आत्माएं हैं जो समुद्र से मछलियाँ पकड़ते हुए किसी न किसी वजह से इस भयानक दलदल में फंसकर अपनी जान गंवा चुके हैं और उनकी मौत के बाद उनकी आत्मा यहाँ पर भटकती रहती है। कुछ लोग इन्हें कुछ अलग ही भूत प्रेतों से जोड़कर देखते हैं। इस रोशनी के पीछे एक ऐसी धारणा भी जुड़ी है कि जिन लोगों को ये रोशनी दिख जाती है वे लोग उस दलदल में रास्ता भटक जाते हैं या फिर कुछ ही दिनों बाद उनकी मौत हो जाया करती। इस इलाके में ऐसी कई घटनाएं घट चुकी है। कई बार यहाँ पर मछुआरों की लाशें भी मिली है, जिसकी वजह से इस इलाके में रात को लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकलते हैं। इन घटनाओं पर कई बार रिसर्च भी की गई, लेकिन आज तक कोई इन रहस्यमय रोशनी के रहस्य को नहीं सुलझा पाया और आज भी ये एक रहस्य बना हुआ है कि आखिर इस इलाके में रहस्यमय रोशनी कहाँ से आती है। इस रोशनी को अलैया भूत लाइट का नाम दिया गया है। Number 4, Nazca lines. Peru का नाज़का रेगिस्तान दुनिया की सबसे अनोखी और अज्ञात पहेली के लिए मशहूर है और उस पहेली का नाम है नाज़का लाइन्स। नाज़का लाइन रेगिस्तान में बनी विशाल आकृतियाँ है और ऐसा माना जाता है कि इन्हें 500 BC में बनाया गया था। ये रहस्यमय आकृतियाँ इतनी बड़ी है कि इन्हें सिर्फ आसमान से ही देखा जा सकता है, लेकिन आज तक कोई नहीं जानता कि इन्हें क्यों बनाया गया था। और 500 BC के समय बिना किसी हवाई सहायता के इतना सटीक और डिटेल चित्रों और रेखाओं को कैसे बनाया गया होगा, और उस समय हवाई जहाज जैसी टेक्नोलॉजी का भी अस्तित्व नहीं था, तो ऐसी आकृतियां बनाई क्यों गई जिसे सिर्फ आसमान से ही देखा जा सकता है। क्या ये चित्र उन्होंने अपने ईश्वर को खुश करने या फिर किसी को सिग्नल देने के लिए बनाया होगा?
क्या वो ऐसी सभ्यता के बारे में जानते थे जो आसमान से उनके ऊपर नज़र रखी हुई थी? ये कुछ ऐसे सवाल है जिनका जवाब आज तक नहीं मिल पाया है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।